तो कहानी की शुरुआत करते हैं नानी पालकीवाला, जिनका एक आर्टिकल आया था द इंडियन एक्सप्रेस, कब? 24 नवंबर 1994 में। उन्होंने अपने आर्टिकल में हमारे अर्थ की जो दिन पर दिन हालत ख़राब हो रही है उसके बारे में लिखा था और उस समय अर्थ को बचाने के लिए क्या-क्या स्टेप्स लिए गए थे वो भी आर्टिकल में बताया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रीन मूवमेंट की। कहा जाता है कि ये वर्ल्ड हिस्ट्री में सबसे बड़ा मूवमेंट था जिसमें सभी के सभी मनुष्य ने अपना साथ दिया था और ये जो मूवमेंट है ये 25 साल पहले लिया गया था। कहाँ? न्यूजीलैंड में, इन द ईयर 1972 में, और अभी तक ये मूवमेंट चला आ रहा है। यानी कि ये जो ग्रीन मूवमेंट है ये उस समय से अभी तक चलता ही आ रहा है। आगे ऑथर बताते हैं कि हमने अपने देखने के नज़रिए को बदल दिया है। अब हम अपने अर्थ को एक डेड मटेरियलिस्टिक व्यू से नहीं देखते हैं, अब हम इसे एक लॉजिकल व्यू से देखते हैं। और ये सब ग्रीन मूवमेंट की वजह से हुआ है। अगर हम अपने अर्थ की हालत को देखें, हेल्थ को देखते हैं, तो वो दिन पर दिन ख़राब होता जा रहा है। तो हमें एक अच्छे नागरिक होने के कारण इसका ख्याल रखना चाहिए ताकि हमारा ये जो रिसोर्सेस है ये आगे फ्यूचर तक काम आए। तो फिर एक क्वेश्चन उठता है कि हम हमें रिसोर्सेस को कैसे यूज़ करना चाहिए। इसके लिए एक नया कंसेप्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसका मतलब है कि रिसोर्सेस को ऐसे यूज़ करना चाहिए कि ये फ्यूचर जनरेशन तक रहे। फिर आगे ऑथर बताते हैं कि वो एक ऐसे खतरनाक ज़ू के बारे में जानते हैं जहां बड़े से बड़े खतरनाक जानवर रहते हैं और वहां के केज के बाहर लिखा हुआ था कि सावधान, अंदर खतरनाक जानवर है। पर जैसे ही आप केज के अंदर जाएंगे वहाँ कोई जानवर नहीं रहेगा, वहाँ एक बड़ा सा मिरर रहेगा। इसका मतलब ये यह दर्शाता है कि इस दुनिया का जो सबसे खतरनाक जानवर है वो हम खुद हैं। वो चाहते थे कि हमें गिल्टी महसूस हो, वो चाहते थे कि हम ये ना भूलें कि हम यहाँ अकेले रहते हैं और ये पृथ्वी सिर्फ हमारी है। और भूलना मत कि यहाँ पर 1.4 मिलियन स्पीसीज है जिनका हक भी है। उसके बाद ऑथर बताते हैं कि हमारे पास बहुत सारे कमीशंस हैं जो कि डील करते हैं हमारी इकोलॉजी से, जिनका मेन मुद्दा था कि हम अपने प्लेनेट को कैसे सेव कर सकते हैं। आगे ऑथर बताते हैं कि एक ब्रैनेट कमीशन होता है जिनका एक member mister Lester R Brown हमसे एक क्वेश्चन पूछते हैं। वो कहते हैं कि हम अपने आने वाले प्रजाति के लिए क्या एक a dried earth of increasing desert, poor landscape and ailing environment, क्या ये सब छोड़कर जाएंगे?
उनके कहने का मतलब है कि हम सारे रिसोर्सेज क्या प्रेजेंट में ही यूज़ कर लेंगे और उनके लिए कुछ भी नहीं बचाएंगे। इसके आगे यह बताया गया है कि मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन अपने किताब में कहते हैं कि हमारा जो मेन बायोलॉजिकल सिस्टम होता है, जैसे कि फिशरीज़, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड और क्रॉप्स लैंड, बेसिकली ये चारों हर एक जगह का मेन बेस होता है। अगर ये नहीं होंगे तो हम नहीं होंगे। तो फिर तो क्या, जागो नागरिकों जागो। जैसा कि हमारे देश में आज के लोगों को डाइट का चस्का लगा हुआ है, तो लोग प्रोटीन को लेकर बहुत ही कॉन्शियस हो गए हैं। तो लोग फ़िश को कंटिन्यूअसली कंज्यूम करते जा रहे हैं बिना उसका लेवल देखे। सेम उसी तरह लोग पेड़ों को भी बिना देखे काटे जा रहे हैं। तो यार तुम लोग हमारे फ्यूचर हो, तो तुम लोग ऐसा मत करना। एक पेड़ काटो तो चार लगाओ। आखिर ये अर्थ हमारा है, आखिर ये पृथ्वी हमारी है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे हाथों में है। तो आगे स्पेसिफिक इंडिया के बारे में बात की गई है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 48 में लिखा हुआ है, the state should endeavour to protect the environment. मतलब कि हमारे कंट्री की जो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ है उनको बचाना हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उन्हें हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए। फिर आगे ऑथर बताते हैं कि ये सब चीज़ें प्रिंटेड फॉर्म में ही ठीक लगती हैं और जब और जब बात आती है इन्हें बचाने की तो कोई आगे नहीं आता। जैसा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया था कि अनटचेबिलिटी को हटा देना चाहिए, अबॉलिश कर देना चाहिए, और इसका इम्प्लीमेंटेशन देख लो, बहुत जगह तुम्हारे देखने में आ जाएंगे जहां अभी भी ये सब चलता है। इन शॉर्ट, हमारे यहाँ रूल्स तो हैं, रूल्स तो बनाए हुए हैं, बट जब बात आए इम्प्लीमेंटेशन की तो लोग पीछे हट जाते हैं। तो दोस्तों ये सब जो प्रॉब्लम्स है ये सब तो 1994 की है ना, और प्रॉब्लम्स तो डे बाय डे इंक्रीज़ होती रहती है। तो ज़रा सोचो आज की डेट में कितनी सारी प्रॉब्लम्स होंगी और हमारी अर्थ की हालत कितनी ख़राब होगी। इसके बाद बात किया गया है पॉपुलेशन के बारे में। हमारे वर्ल्ड का जो पॉपुलेशन है वो दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है। हर चार दिन में वर्ल्ड की पॉपुलेशन में करीब 10 लाख लोग जुड़ जाते हैं। 1800 में टोटल पॉपुलेशन था 100 करोड़। 100 इयर्स के बाद यानी कि 1900 में यह दो गुना हो गया, डबल होकर 200 करोड़ हो गया। पर 2000 के अंत तक बढ़कर यह लगभग छः 600 करोड़ हो गया। और आज की डेट में हमारे सोसाइटी का एक फंडा है, जितने बच्चे उतना काम और उतने पैसे। बट एक्चुअल बात तो ये है, जितने बच्चे उतना कम अपॉर्चुनिटी और उतने ही कम रिसोर्सेज। और यही कारण है कि अमीर लोग और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग और गरीब होते जा रहे हैं। तो इस बढ़ते पॉपुलेशन का एकमात्र उपाय है डेवलपमेंट। हमें अपने इन्वायरमेंट को पॉल्यूशन से बचाने की ज़रूरत है। यह हमारे भविष्य का एकमात्र पासपोर्ट है। मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन ने अपनी एक किताब द ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट में कहा था कि हमने यह धरती अपनी पूर्वजों से विरासत में नहीं ली है, बल्कि हमने इसे अपने बच्चों के लिए उधार में लिया है।